हम महाराष्ट्र में किसानों की उपज के सीधे निर्यात को सक्षम करने के लिए राज्यों में सात से आठ पोर्ट स्थापित करेंगे, ताकि किसानों को अपनी उपज के आयात और निर्यात के लिए मुंबई जाने की जरूरत न हो। नासिक में भी बंदरगाह बनने से वहां से सभी जगहों पर सामान निर्यात करना संभव होगा, ऐसा केंद्रीय राजमार्ग और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी द्वारा कहा गया। सार्वजनिक पुस्तकालय नासिक द्वारा आज केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को नई दिल्ली में माधवराव लिमये कुशल सांसद पुरस्कार प्रदान किया गया। इस अभिवादन का उत्तर देते समय गडकरी बोल रहे थे। इस कार्यक्रम को भारती पवार, सांसद रक्षा खड़से, पूर्व सांसद सुभाष भामरे, सांसद हेमंत अप्पा गोडसे, गिरीश नातू, सांसद विनय सहस्त्रबुद्धे, संजय कारंजकर, प्रणव पवार, शंकर बुराड़े, जयप्रकाश दातेगांव जयप्रकाश दातगांवकर आदि उपस्थित थे। सत्कार और सम्मान होते ही रहते हैं, लेकिन नासिक पुस्तकालय इस स्वागत की परंपरा अलग है, ऐसा कहते हुए गडकरी ने कहा, नासिक में सबसे ज्यादा जरूरतमंद छात्रों के अध्ययन के लिए अभ्यासिका है।